नमस्कार, आप देख रहे हैं next9sports और स्वागत है आपका हमारे खास अपडेट में। मैं हूं आपके साथ अभिलाष। टीम इंडिया और न्यूजीलैंड के बीच में सीरीज शुरू हो चुकी है। आज भारत ने न्यूजीलैंड को 8 विकेट से रौंदा और एक इतिहास कायम कर दिया। सबसे बड़ी बात यह रही कि इस पूरे मैच में भारतीय टीम ने शुरुआत से डोमिनेट किया, अ, न्यूजीलैंड को, और हम सभी जानते हैं कि न्यूजीलैंड को न्यूजीलैंड में हराना बेहद मुश्किल है, लेकिन नेपियर में भारत ने जिस तरह से 10 साल बाद जीत दर्ज की है वो वाकई में दर्शाता है कि नेपियर का जो मैदान है वहां पर अब भारतीय टीम ने अपना तिरंगा जो है वो लहरा दिया है, झंडा गाड़ दिया है। शुरुआत से ही मोहम्मद शमी के स्पेल से लग रहा था कि भारतीय टीम आज कुछ अलग सोच कर आई है। पिच इतनी ज़्यादा खराब नहीं थी कि आप एक सौ सत्तावन पर बोल्ड आउट हो जाए। एक सौ सत्तावन पर न्यूजीलैंड को भारत ने ऑल आउट किया और 34.5 ओवरों में भारत ने 2 विकेट खोकर इस लक्ष्य को हासिल कर लिया। एक विकेट्स के इतिहास से सबसे बड़ी जीत भारत की न्यूजीलैंड में न्यूजीलैंड के खिलाफ। उसके बाद जिस तरह से न्यूजीलैंड में भारतीय टीम ने प्रदर्शन किया है वो वाकई में दर्शाता है कि नहीं, भारतीय टीम में वो दमखम है। साल 2015 के विश्व कप में, अ, भारत ने जब न्यूजीलैंड में, अ, आयरलैंड को हराया था वो भी इतनी बड़ी जीत थी, लेकिन न्यूजीलैंड में न्यूजीलैंड के खिलाफ जीतना एक अलग मसला है। यहाँ पर भारतीय गेंदबाजी की, अ, तारीफ करनी होगी क्योंकि जिस तरह से, अ, भुवनेश्वर कुमार ने गेंदबाजी की, मोहम्मद शमी ने गेंदबाजी की, कुलचा कुलदीप और चहल की एक बेहतरीन साझेदारी देखने कई बा-, कई समय बाद हमने ये जोड़ी देखी है एक साथ मैदान पर और ज़बरदस्त गेंदबाजी मैं कहूँगा कि इन्होंने करी है और कहीं ना कहीं दिखा दिया है कि भारतीय टीम के पास दो ऐसे रिस्ट स्पिनर्स हैं जो आसानी से भारत को किसी भी मैदान पर कहीं पर भी किसी भी टीम को हरा सकते हैं। इनके 20 ओवर क्रूशियल और फिर जसप्रीत बुमराह जब आ जाएंगे तो यहाँ पर आपके भुवनेश्वर और बुमराह 4 और फिर शमी की जिस तरह से गेंदबाजी हो रही है 5 आपके गेंदबाज तैयार हो चुके हैं। अब क्या ऑलराउंडर खिलाएगी टीम, ये भी देखना दिलचस्प होगा, या फिर, अ, बिना ऑलराउंडर के भारत खेलेगी, क्योंकि 5 प्रमुख गेंदबाज तो भारत खिलाएगा ही खिलाएगा। अब वहां पर क्या ऑलराउंडर को जगह मिलेगी, क्योंकि देखिए, अ, हार्दिक पांड्या थे तो ये थोड़ा एक बैलेंस प्रदान होता था, ये हर खिलाड़ी कह चुका है। खैर वो मसला अलग है, वो भी चल रहा है, लेकिन फिलहाल भारत का बैटिंग ऑर्डर उस तरह से सेट नहीं है, क्योंकि अब तक आपके गेंदबाज आपको बचा कर दे रहे हैं मैच। हमने ऑस्ट्रेलिया में देखा कि हमको कितनी शिद्दतों के बाद, अ, जीत मिली है और किस तरह से हमने जीता है। इंस्टेंट कोलैप्स ज़रूर हुआ वहाँ पर सिडनी में, जो आज न्यूजीलैंड का भी दिन यही खराब था कि स्टार्टिंग में उनकी विकेटें गिर गई और फिर वहाँ से वो मैच में वापस नहीं आ पाए। लेकिन अब भारतीय दृष्टिकोण से अगर देखा जाए, क्योंकि आज भी हमने जो मैच खत्म किया है, अ, रिवाइज्ड हो गया था टारगेट जब खेल रुका था, तो 34.5 ओवरों में भारत ने 8 विकेट से इस मैच को जीता। खुदा ना खास्ता अगर यहाँ पर, अ, टारगेट 250 या 260, 270 होता तो क्या भारत इस तरह से खेलता? शायद जीतता। लेकिन अगर हम लगातार आदत डालते जाएंगे हम 50 ओवर तक मैच को खींचने की, तो हम मैच जल्दी कभी खत्म नहीं कर पाएंगे।
भारतीय टीम जो एक समय मानी जाती थी, जो टॉप सिक्स बैट्समैन है, उनकी स्ट्राइक रेट अस्सी के ऊपर की मानी जाती थी। और अब भारतीय बल्लेबाज शायद उतनी तेज बल्लेबाजी नहीं कर रहे हैं जिसकी उम्मीद हम करते हैं। शायद हो सकता है टीम की सोच कुछ अलग हो। विराट कोहली की कप्तानी नो डाउट बेहतरीन चल रही है, लेकिन इस टीम में कुछ खिलाड़ी ऐसे हैं जिनके जिनको शायद वर्ल्ड कप में हम नहीं देखते। देखिए, हर किसी की अपनी ओपिनियन होती है, हमारा काम है ओपिनियन रखना। शायद आपका आपका भी प्लेटफॉर्म है next9sports, आप चाहें तो कमेंट्स में अपनी, जिसे हम कह सकते हैं कि ओपिनियन ज़रूर रख सकते हैं। इस टीम में आखिर क्यों दिनेश कार्तिक को बाहर किया गया, और अगर दिनेश कार्तिक को बाहर ही करना था तो अंबाती रायडू क्यों खेले? तीन महीने जिन खिलाड़ियों ने क्रिकेट नहीं खेली, शिखर धवन का कॉन्फिडेंस आहिस्ता आहिस्ता आया और शिखर धवन का चलना बेहद जरूरी था, सबसे तेज पांच हजार रन मारे। अंबाती रायडू की जगह किस बेसिस पर बन रही है भारत को अभी तक? ठीक है, आप उन्हीं खिलाड़ियों को खिला रहे हो जो आपकी वर्ल्ड कप की सोच में है, लेकिन जिस खिलाड़ी का बैट स्विंग ही नहीं उठ रहा है, आपने देखा, ठीक है, दो चौके जरूर जरूर चढ़े, तेईस गेंदें ली हैं, चार नंबर के खिलाड़ी का काम होता है गेम को चलाना, चार नंबर के खिलाड़ी का काम गेम को रोकना नहीं होता है कभी भी। हम आप पूरी दुनिया की टीमों को उठा लीजिए, नंबर चार का जो बल्लेबाज होता है वो गेम को चलाता है, स्ट्राइक रोटेट करता है, जो धोनी ने किया ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ तीसरे वनडे में जब भारत मेलबर्न में मैच जीत रहा था, इवन एडिलेड में भी कुछ ऐसा ही हुआ। तो ये चीज सोचने की जरूरत है कि भारत आखिर चार नंबर पर अंबाती रायडू को ट्राई करना चाहता है या नहीं करना चाहता, क्योंकि आप जिस हिसाब से टीम को खिला रहे हैं, आप कभी कार्तिक को बाहर बिठा दे रहे हैं, कभी रायडू को, कभी केदार जाधव को, क्योंकि केदार जाधव अपने आप को साबित कर चुके हैं, कार्तिक साबित कर चुके हैं। अब आपको नंबर चार के स्लॉट के लिए विकल्प तलाशना होगा। एज ऑफ now Bharat का नंबर चार विकल्प अभी तैयार नहीं है और अंबाती रायडू जाहिर सी बात है उस सोच में, मेरे ख्याल में शायद विराट की सोच में हो, लेकिन लगता नहीं कि अंबाती रायडू नंबर चार के लिए परफेक्ट नहीं है, वो इस पंद्रह में होना डिजर्व नहीं करते। तीन महीने आपने क्रिकेट नहीं खेली, आपकी परफॉर्मेंस में फर्क आ गया। जो बैट स्विंग होता है ना वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। जब आप भारत में खेलते हैं तो बैट स्विंग हमेशा नीचे होता है, आपको पता है कि कट मारेंगे, बॉल थोड़ा सा नीचे आएगा तो फिर आप चौका कर लेंगे। लेकिन जब यही चीज़ न्यूजीलैंड ऑस्ट्रेलिया में जब आप आते हैं तो गेंद आती है उठ के, फिर आपको देखिए हमेशा ये माना जाता रहा है कि जब आपको अगर ऑस्ट्रेलिया या न्यूजीलैंड में सक्सेसफुल होना है तो फिर आपको कट और पुल अच्छे मारने पड़ेंगे और शायद उस उसकी के बाद ही आप यहाँ पर सक्सेसफुल हो सकते हैं। जब बैट स्विंग ही आपका नीचे रहेगा तो आज आज भी हमने देखा कि बल्ले पर गेंद लग नहीं रहा था। तो ये बात समझने की है कि आखिर क्यों अंबाती रायडू को टीम में रखा गया, और अगर नहीं भी रखा गया तो क्या बाकी खिलाड़ियों के लिए चांसेस हैं? ऋषभ पन्त इस टीम के एक होनहार खिलाड़ी हैं, ऋषभ पन्त को इस मैच, इस टीम में मौका नहीं मिला है, पंद्रह में शामिल नहीं किया गया। अब सिलेक्टर्स ने कहा है कि हम उनको मौका देंगे, लेकिन अभी उनको हमने रेस्ट दिया है। अब बीस साल के युवा क्रिकेटर को जिसका करियर स्टार्ट हुआ है बीते साल सितंबर में, जब माफ़ कीजिएगा अगस्त में जब भारत गया था इंग्लैंड और वहाँ पर उन्होंने शतक जड़ा था, ऐसे खिलाड़ी को आप मौका देते हैं और यहाँ पर उस खिलाड़ी को बैक नहीं किया जा रहा, ये सोचने की बात है। शायद ऋषभ पन्त हो तो ये मैच 10-12 ओवर पहले भी खत्म हो सकता है, क्योंकि वो तेज खेलना जानते हैं, एक्सेलरेट करना जानते हैं, लंबे लंबे हिटे मार सकते हैं। तो यहाँ पर ऋषभ पन्त का टीम में होना जरूरी है और भारत को डाउन the order एक लेफ्ट हैंडेड बैट्समैन की जरूरत पड़ेगी। तो क्यों आखिर अंबाती रायडू पर इतना दाव खेला जा रहा है? अभी तक कोई खास प्रदर्शन नहीं किया उन्होंने। एशिया कप में सब कॉन्टिनेंट की तरह पिच थी, वहां रन क्या कर दिए, वेस्ट इंडीज में कर दिए। ऑस्ट्रेलिया से हम देख रहे हैं वो इस तरह का प्रदर्शन करते हैं, बारह तेरह रन तो कोई भी आके बना लेगा, लेकिन आपका मिडिल ऑर्डर तब टेस्ट होगा जब आप दो तीन विकेटें आपकी गिर जाएंगी, तब आप क्या करोगे? अगर अंबाती रायडू की करंट फॉर्म को देखें तो फिर तो आपका मैच फंस जाएगा, क्योंकि यहां पर वो तेज खेल ही नहीं रहे, वो गेम को चला भी नहीं रहे, वो गेम को स्टॉप करके खेल रहे हैं। तो ये सारी चीजें सोचने की हैं। तो क्या एक्सपीरियंस खिलाड़ियों पर भारत जाना चाहेगा, जो सुरेश रैना है, yuvraj singh है? ये मसला हम इसलिए भी उठा रहे हैं क्योंकि शायद भारत को अपने एक्सपीरियंस खिलाड़ियों की जरूरत है। अंबाती रायडू पिछले दौरे पर थे जब भारत ऑस्ट्रेलिया गया था, उस दौरान भी क्यों उन्हें टीम में रखा गया, फिर वर्ल्ड कप के बाद एकदम से ड्रॉप कर दिए गए, फिर वर्ल्ड कप से पहले एकदम से आप ले आए। तो ये सारी चीजें सोचने वाली हैं कि आखिर खिलाड़ियों को आप किस बेस पर मौका देना चाह रहे हैं। कुछ आपकी ऑलमोस्ट टीम तैयार है, अगर आप देखें तो यहाँ पर आपकी गेंदबाजी तैयार, मोहम्मद शमी के रूप में आपको तीसरा पेसर मिल गया है, खलील अहमद भी हैं रेस में, चार पेसर अगर आप लेकर जाएं एज ऑफ now तो यहाँ पर भुवनेश्वर, बुमराह, शमी और खलील, चार आपके गेंदबाज तैयार हो गए। ये दो आपके स्पिनर तय हैं, कुलदीप यादव और युजवेंद्र चहल, छह खिलाड़ी आपके ये हो गए। सातवां हो गया आपका ऑलराउंडर, या विजय शंकर या रविंद्र जडेजा। मुझे लगता है कि यहाँ पर विजय शंकर थोड़ा सा बेटर है क्योंकि कंपेरेटिवली तेज गेंद कर सकते हैं, मीडियम पेसर हैं, अच्छी गेंद डाल रहे हैं और रविंद्र जडेजा को छोड़ नहीं सकते आप। आठ खिलाड़ी आपके ये हो गए, सात फिर आपको बल्लेबाज ले जाने होंगे। फिर आप सात बल्लेबाजों में किसको चुनेंगे? आप जो आ, जो आज आपने खिलाए, रोहित, शिखर, विराट, धोनी, ये चार आपके फिक्स हो गए। इसके बाद आपको कार्तिक जाधव और अंबाती रायडू में से कोई दो खिलाने होंगे एज ऑफ now जो आप टीम दिखा रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर ऋषभ पन्त इस टीम में नहीं है, सुरेश रैना क्यों नहीं है इस टीम में, शुभमन गिल को आप टीम में लाए उनको खिला नहीं रहे। तो जब अब रोटेट करना है तो अब लगभग सभी खिलाड़ियों को रोटेट करना सीखना पड़ेगा, तब शायद भारतीय टीम बिल्ड हो पाएगी, तब शायद भारतीय टीम एक बेहतर इतिहास लिख पाएगी, एक उपन्यास लिख पाएगी वर्ल्ड कप 2019 में। या फिर अगर आपको खिलाड़ियों की एबिलिटी पे भरोसा नहीं है तो फिर आपको अपने सीनियर खिलाड़ियों को चांस देना चाहिए। मुझे नहीं लगता कि यहाँ पर इतना बुरा किया है सीनियर खिलाड़ियों ने कि उनको इंडिया ए में भी जगह नहीं दी गई। क्यों आखिर सुरेश रैना इस टीम में नहीं है जबकि उन्होंने देवधर ट्रॉफी में इतना बढ़िया किया? श्रेयस अय्यर का नाम नहीं है यहाँ पर, yuvraj singh का नाम नहीं है। तो ये सारी चीजें सोचने वाली हैं कि जब आपको, क्योंकि शायद अगर वो टीम में होंगे तो ये आपको मोटिवेट ही करेंगे और आपकी टीम को शायद मैच भी जिता दें, क्योंकि आपको लंबी पारी खेलने वाले खिलाड़ी चाहिए जो फिलहाल विराट कोहली हैं, महेंद्र सिंह धोनी है, रोहित शर्मा है, धवन भी फॉर्म में आ गई। इन चार के अलावा फिर आपके पास लंबी पारी खेलने वाला खिलाड़ी नहीं है।
ये सोचने वाली बात है कि आपको कहां पर वर्ल्ड कप की टीम बनानी है। मानते चलिए युवराज रैना की तरफदारी कोई नहीं कर रहा, प्रदर्शन नहीं है, आप उन्हें बाहर करें, तो एक अपनी तीस प्रोबेबल भी अभी तक भारत ने नहीं चुनी है, हालांकि किसी ने नहीं चुनी है, लेकिन उन तीस खिलाड़ियों की सोच तो आपको रखनी पड़ेगी जो तीस खिलाड़ी में से पंद्रह आप निकालेंगे। अब नई नई टीम आप भेजते जाएंगे, भेजते जाएंगे, भेजते जाएंगे तो शायद ये कंफ्यूजन पैदा होगी और फिर भारत को अपनी वर्ल्ड कप टीम बनाने में बेहद दिक्कत होगी। और मुझे लगता है कि इस सोच में अंबाती रायडू यहाँ पर फिट नहीं बैठते, जिसको लगता है कि अगर है तो आप जरा प्रदर्शन उठाकर देखिए। आप डोमेस्टिक क्रिकेट नहीं खेलना चाहते, उसके बाद डायरेक्ट आप मैदान पर ही खड़े होना चाहते हैं, क्या फील्डिंग करिए हमने देखी है आज न्यूजीलैंड में। तो आपको बेटर फील्डर्स भी चाहिए और अच्छे बल्लेबाज भी चाहिए, ये चीज़ें सोचने वाली हैं। अब देखना होगा कि भारतीय टीम अपनी वर्ल्ड कप की टीम कैसे बिल्ड करेगी, क्या सीनियर खिलाड़ियों को मौका मिलेगा, क्योंकि एज ऑफ now लग नहीं रहा है कि अब मिलेगा। फिलहाल हमें दे दीजिए इजाज़त, इस खास प्रोग्राम में इतना ही। आपकी क्या राय है विश्व कप की टीम को लेकर, आपके क्या कौन से वो पंद्रह खिलाड़ी हैं, हमें ज़रूर भेजें। आपकी राय हम कल के प्रोग्राम में ज़रूर रखेंगे। फिलहाल हमें दे दीजिए इजाज़त और हाँ, हमारे चैनल next9sports को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। नमस्कार।